Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम Indian institute of technology Madras, जो कि N I R F ranking one है, यानी कि बेस्ट इंजीनियरिंग institute है इंडिया में, इसकी fee structure की बात करेंगे जो कि एप्लीकेबल 2021-22 के लिए है। तो सभी फीस को जो है चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। कुछ वन टाइम फीस है, कुछ सेमेस्टर फीस है, कुछ डिपॉजिट है जो कि रिफंडेबल है और कुछ हॉस्टल फीस है। वहीं पे अगर आप हॉस्टल नहीं लेते तो डे स्कॉलर की फीस आपको वहाँ पे देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम बात करेंगे fees for the Indian student to be admitted in the academic year 2021-22, यानी कि जो 2021-22 में एडमिशन ले रहे हैं तो उनके ऊपर ये जो है फीस एप्लीकेबल होगा। हाँ, कुछ अमाउंट ऐसे हैं जो कि ड्यू टू कोविड जब हॉस्टल नहीं ओपन होगा तब जो है वो फीस आपसे नहीं ली जाएगी। तो एग्जैक्ट अमाउंट जो है वो आपको जब आप फीस सबमिट करेंगे तो वहाँ से आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे वन टाइम फीस जो है पहले सबको देना है, जब आप एडमिशन ले जाएंगे तो three thousand five hundred fifty rupees जो कि वन टाइम फ़ी है वो आपको सबमिट करनी पड़ेगी। Plus semester fee one lakh eight thousand two hundred fifty rupees जो है आपको सबमिट करनी है। देखिए सेमेस्टर फ़ी में ट्यूशन फ़ी हो गया, एग्जामिनेशन फ़ी हो गया, रजिस्ट्रेशन यानी इनरोलमेंट फ़ी हो गया, मेडिकल फ़ी हो गया, सीट रेंट हो गया, fan, electricity and water charges, ये सारे फीस हो गए। तो यहाँ पे जो है मेडिकल फ़ी, सीट रेंट और फैन, इलेक्ट्रिक, वाटर चार्जेस, ये अमाउंट आपसे नहीं लिए जाएंगे अगर कॉलेज ओपन नहीं हुआ होगा। तो अगर कॉलेज ओपन हो गया होगा यानी कि फिजिकली कॉलेज क्लासेस कंडक्ट कराएंगे तो ये आपसे फीस आपसे ली जाएगी। तो ये सभी इंक्लूडेड है सेमेस्टर फी में। वहीं पे वन टाइम फी में admission fee, grade card fee, provisional certificate, medical examination fee, student welfare fee, modernisation fee, alumni life membership fee, publication fee, ये सारी चीज़ें फी जो है ये सब वन टाइम फी में है, ये सभी को देना है, इसमें कोई भी डिडक्शन नहीं है। लेकिन अगर कोविड की वजह से कॉलेज बंद है तो medical fee, seat rent, fan, electricity, water charges, ये जो है आपके सेमेस्टर फी में से डिडक्ट हो जाएंगे। तो आपको nearly one lakh five thousand fifty rupees आपको सबमिट करने पड़ेगा सेमेस्टर फी में। नहीं तो अगर कॉलेज ओपन हो गया है तो आपको one lakh eight thousand two hundred fifty rupees जो है सबमिट करने पड़ेगा सेमेस्टर फी जो की है। उसके बाद आपका थर्ड है, यहीं पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि S C S T P W category में अगर आप आते हैं तो आपको सिर्फ eight thousand two hundred fifty rupees देना है, यानी कि ट्यूशन फी यहाँ पे क्या हो जाती है, माफ़ हो जाती है। S C S T P W D income से कोई मैटर नहीं करता कि फैमिली इनकम कितनी, अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आपकी ट्यूशन फी माफ़ हो जाएगी। आपको सेमेस्टर फी सिर्फ आठ हज़ार दो सौ पचास रुपये देना है। वन टाइम फी तो देना ही देना है, सेमेस्टर फी में आपको जो है ट्यूशन फी माफ़ हो जाती है। वहीं पे जनरल ओबीसी या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं और फैमिली इनकम पाँच लाख से ज़्यादा है तो आपको one lakh eight thousand two hundred fifty rupees देना पड़ेगा। वहीं पे आगे चल के कुछ general OBC E W S category को बेनिफिट भी मिलता है कि अगर आपकी इन फैमिली इनकम एक लाख है उससे कम है तो आपको जो है same S C S T P W D वाला अमाउंट ही देना पड़ेगा। वहीं पे एक से पाँच लाख के बीच में है तो आपको जो है थर्टी टू थर्ड जो है आपको डिडक्शन मिल जाता है ट्यूशन फी में, यानी कि ट्यूशन फी जो एक लाख होती है वो तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये आपको नियरली सबमिट करना पड़ेगा। तो आगे जो है आपको जब फीस आप कैलकुलेट करेंगे तो वहाँ पे आपको डिडक्शन मिल जाता है। Then third category है डिपॉजिट, जो कि institute डिपॉजिट और लाइब्रेरी डिपॉजिट होता है जो कि रिफंडेबल होता है, तो वन थाउजेंड रुपीज़ पर होता है। तो यहाँ पे टोटल आपको टू थाउजेंड रुपीज़ सबमिट करने पड़ेंगे डिपॉजिट जो कि रिफंडेबल होता है, ये भी तब अगर जब कॉलेज ओपन हो जाता है तो। वहीं पे नेक्स्ट कैटेगरी है हॉस्टल एंड मेस चार्ज, यानी कि अगर आप हॉस्टल लेते हो तो हॉस्टल एंड मेस चार्ज जो कि पर सेमेस्टर आपको देना होता है और ये सब्जेक्ट टू रिवीजन है, यानी कि रिवीजन भी होता रहता है, तो पर सेमेस्टर आपको thirty thousand seven hundred forty two rupees आपको सबमिट करने पड़ेंगे। वहीं पे अगर आप हॉस्टल नहीं लेते हो, डे स्कॉलर हो, तो भी आपको जो है eight thousand four hundred ninety two rupees submit करने पड़ेंगे, जहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट ए चार्जेस करके हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर फ़ी है, मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम है और स्टूडेंट वेलनेस फ़ी है। तो इसके नाम पे आपको eight thousand four hundred ninety rupees पे ninety two rupees as a day scholar आपको सबमिट करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे अब ए बी सी डी में आएंगे या फिर A B C E category में आप आएंगे, तो हम यहाँ पे आपको बताते हैं। आप देखेंगे तो अगर आप general OBC EWS category से हैं और फाइव लाख से ज़्यादा इनकम आपकी फैमिली की है तो आपको जो है और हॉस्टल लेते हैं तो आपको जो है A plus B plus C plus D वाली कैटेगरी आएगी, यानी कि three thousand five hundred fifty, one lakh eight thousand two hundred fifty plus two thousand plus thirty thousand seven hundred forty two, यानी कि total one lakh forty four thousand five hundred forty two rupees आपको सबमिट करना पड़ेगा। वहीं पे अगर आप डे स्कॉलर यानी हॉस्टल नहीं लेते हैं तो उस केस में यही फीस हम आपकी कम हो जाएगी और one lakh twenty two thousand two hundred ninety two rupees हो जाएगी। ठीक, वहीं पे अगर आप S C S T P W D category में आते हैं तो फिर और हॉस्टल लेते हैं तो उस केस में आपकी fees forty four thousand five hundred forty two हो जाएगी, क्यों? क्योंकि ट्यूशन फ़ी जो वन लाख है यहाँ पे माफ़ हो जाती है, तो forty four thousand five hundred forty two ही आपको देना होगा at the time of admission. वहीं पर अगर आप डे स्कॉलर हैं, हॉस्टल नहीं लेते हैं और S C S T P W D में हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ बाईस हज़ार दो सौ बानवे रुपये, twenty two thousand two hundred ninety two at the time of admission आपको देना होगा बस। उसके बाद जो है पर सेमेस्टर आपको जो है नियरली इलेवन टू ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास ही आपकी फ़ीस जो है रहेगी। वहीं पे आपको बताया था जैसा कि हमने कि the most economically background student, अगर फैमिली इनकम एक लाख से पर एनम कम है तो आपको जो है ट्यूशन फ़ी में जो है आपको रेमिशन मिलेगा। वहीं पे अगर आपकी फैमिली की इनकम एक लाख से पाँच लाख के बीच में पर एनम आती है तो आपको two by third tuition fee देना होगा, यानी कि नियरली एक लाख ट्यूशन फ़ी है तो तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस के आसपास आपको सबमिट करना पड़ेगा। और all the student shall have access to interest free loan under Vidya Vidya Lakshmi scheme for the total portion of tuition fee payable, यानी कि आपको जो है इंटरेस्ट फ्री लोन भी मिलेगा विद्या लक्ष्मी स्कीम के तहत अपनी ट्यूशन फ़ी पे करने के लिए। क्लियर? तो ये जो है iit madras जिसकी एन आई आर एफ रैंकिंग फर्स्ट है, वो इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर यहाँ पे है। याद रहे कि कोविड की वजह से कुछ चीज़ें हैं जो बंद हैं तो उसकी आपको फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी, तो वो आपको जब फ़ीस डिपॉजिट करेंगे तो वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी फ़ीस आपको कैंसिल हो रही है। तो ये लमसम अमाउंट है iit madras का। Wish you all the best, keep watching.